प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे आदर्शवादी विचारक लाला लाजपत राय के राजनीतिक विचार, लेक्चर नंबर 36। जैसा कि मैंने यहाँ नोट किया है, आदर्शवादी विचारक लाला लाजपत राय के राजनीतिक विचार। ये स्टूडेंट्स ध्यान दें, हम किसका अध्ययन कर रहे हैं? आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन का। और आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन में भी हम आदर्शवादी विचारकों का अध्ययन करते हैं, जिन्हें कि उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है। या ये जो आदर्शवादी विचारक हैं, जिनमें हम मुख्यतः पांच ले रहे हैं, कौन-कौन? लाल, बाल, पाल। लाल मतलब लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। इसी के साथ में अरविंद घोष और स्वामी दयानंद सरस्वती। इनमें से मैंने अरविंद घोष समझा दिया है, स्वामी दयानंद सरस्वती भी समझा दिया है। आज हम चर्चा करेंगे लाला लाजपत राय की। तो मेरा कहने का भावार्थ ये है कि आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत आदर्शवादी विचारकों का जब हम अध्ययन करते हैं तो उसमें पांच विचारक मुख्य आते हैं और इन्हीं पांच विचारकों को उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है ये भी मैं आपको बताऊंगा इस डायग्राम के माध्यम से। तो डियर स्टूडेंट्स नोट करेंगे लाला लाजपत राय के राजनीतिक विचार। मैं फिर एक बार दोहरा रहा हूँ बेटा, जो ये आदर्शवादी विचारक हैं इन्हीं को उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है। क्या उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है? अर्थात आप ये भी कह सकते हैं कि आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन में उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा से संबंधित जो महत्वपूर्ण विचारक हैं वो पांच हैं। कौन-कौन? लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल, लोकमान्य बाला गंगाधर तिलक, अरविंद घोष और दयानंद सरस्वती। और इन पांच में भी मुख्य कौन है? लोकमान्य बाला गंगाधर तिलक। आपसे एग्जाम प्रश्न पूछा जा सकता है कि उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा के मुख्य जो विचारक हैं वो कौन हैं, तो आपका आंसर होगा लोकमान्य बाला गंगाधर तिलक। या आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि उग्र राष्ट्रवादियों का नेतृत्व करने वाले विद्वान कौन हैं, तो आपका आंसर होगा लोकमान्य बाला गंगाधर तिलक। ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए कुछ डायग्राम बनाए। सबसे पहले आप ये डायग्राम समझेंगे, इसके बाद में लाला लाजपत राय को समझने में हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। डायग्राम नंबर एक, यस, मूल लक्ष्य। आप किसका अध्ययन कर रहे हैं? आप आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन का अध्ययन कर रहे हैं। तो आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की जो शुरुआत मानी जाती है, कहाँ से मानी जाती है? राजा राम मोहन राय से। राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का जनक, पिता, संस्थापक माना जाता है। तो राजा राम मोहन राय से लेकर के मोहनदास करमचंद गांधी जी तक जितने भी विचारक हैं, उन सभी विचारकों का मूल लक्ष्य है स्वशासन की स्थापना करना, आत्म चेतना की भावना जागृत करना, आधुनिकता की भावना जागृत करना। जरा ध्यान दीजिएगा। अब ये जो लक्ष्य हैं ये सभी के हैं, राजा राम मोहन राय के भी हैं, लाला लाजपत राय के भी हैं और मोहनदास करमचंद गांधी जी के भी हैं, या मैं ये कहूँगा उदार राष्ट्रवादियों के भी हैं, उग्र राष्ट्रवादियों के भी हैं और गांधी जी के भी हैं। तो नोट करेंगे, मूल लक्ष्य स्वशासन की स्थापना, आत्मचेतना की भावना जागृत करना, आधुनिकता की भावना जागृत करना। यस, अगला डायग्राम, विचार सृष्टि का सार तत्व है। क्या मतलब है बेटा? जो ये भारत के आदर्शवादी विचारक हैं, जिसमें हम चर्चा कर रहे हैं लाला लाजपत राय की, लाला लाजपत राय की चर्चा कर रहे हैं बेटा, ये पांच के पांच जो आदर्शवादी विचारक हैं, लाल, बाल, पाल, अरविंद घोष, दयानंद सरस्वती, ये आदर्शवादी विचारक जो हैं ये यूरोप के आदर्शवादी विचारकों से प्रभावित हैं। और यूरोप के जो आदर्शवादी विचारक हैं, जिसमें हम ले लेते हैं हीगल को, इमैनुअल कांट को, और राजनीतिक दर्शन के जो जनक हैं प्लेटो, इसको भी ले सकते हैं। तो हीगल, इमैनुअल कांट, प्लेटो, ये जो हैं ये, ये कहते हैं, क्या कहते हैं कि विचार या चेतना, नोट करना है आपको, मैंने यहाँ संकेत दिया है बस, विचार या, या चेतना ही सृष्टि का सार तत्व है, ये यूरोप के आदर्शवादी विचारक कहते हैं। तो इसी ही बात को भारत के आदर्शवादी विचारकों ने भी स्वीकार किया है कि विचार या चेतना ही सृष्टि का सार तत्व है। एक बात। दूसरी बात, प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार की अभिव्यक्ति है। यूरोप के आदर्शवादी विचारक ये बात बोलते हैं कि प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार की अभिव्यक्ति है, चेतना की अभिव्यक्ति है। इसी ही बात को भारत के आदर्शवादी विचारकों ने भी स्वीकार किया है कि प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार या चेतना की अभिव्यक्ति है। फॉर एग्जाम्पल, स्वामी दयानंद सरस्वती ने जिस संस्था की स्थापना, स्थापना की थी उसका नाम क्या था? आर्य समाज। यस, अब जरा आप देखिएगा, जो ये संस्था की स्थापना की थी तो ये उनके विचारों की अभिव्यक्ति है। तो ये बात पूर्णतया सत्य है कि प्रत्येक प्रकार की जो सामाजिक संस्था होती है वो विचारों की अभिव्यक्ति होती है, चेतना की अभिव्यक्ति होती है। विचार नहीं होंगे, चेतना नहीं होगी तो सब कुछ से जो है जड़ बन जाएगा। तो ये भी पूर्णतया सत्य है। तो ये यूरोप से लिया गया है। नेक्स्ट, आदर्शवादी विचारक पाँच, इसका मतलब क्या है? जिन आदर्शवादी विचारकों का हम अध्ययन कर रहे हैं उसके अंतर्गत विशेषकर पांच विचारक हम ले रहे हैं, लाल, बाल, पाल। लाल मतलब लाला लाजपत राय, विपिन चंद्रपाल, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक तीन हो गए, अरविंद घोष चार, दयानंद सरस्वती पाँच। तो आदर्शवादी विचारकों पांच ले रहे हैं हम। नेक्स्ट डायग्राम नंबर दो, स्वतंत्रता आंदोलन को मुख्यतः तीन कालों में विभाजित किया जाता है। मतलब वास्तविक रूप में देखा जाए तो स्वतंत्रता आंदोलन की जो मूल स्थापना हम करते हैं, शुरुआत करते हैं, वो अठारह सौ पिचासी से मान करके चलते हैं। क्यों? क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में ए ओ ह्यूम के द्वारा की जाती है।
और भारत आज़ाद कब होता है? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो काल है स्वतंत्रता आंदोलन का, इसको तीन कालों में विभाजित किया जाता है सुविधा के लिए, जिससे हम इसको समझ सकें। तो पहला जो काल है स्वतंत्रता आंदोलन का, उसे बोल नाम दिया जाता है उदार राष्ट्रीयता का काल। ये जो काल है अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच तक है। इसके प्रमुख नेता गोपाल कृष्ण गोखले हैं। ठीक है, दूसरा जो काल है इसे नाम दिया गया उग्र उग्र राष्ट्रीयता का काल। इसके प्रमुख नेता हैं लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। और तीसरा जो काल है स्वतंत्रता आंदोलन का या राष्ट्रीयता का जो तीसरा काल है, इसे नाम दिया जाता है गांधी युग। अर्थात इसका जो काल होगा वो वास्तविक रूप में उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ सैंतालीस होगा और उग्र राष्ट्रीयता का जो काल होगा उन्नीस सौ छह से उन्नीस सौ उन्नीस होगा। तो ये आपको थोड़ा ध्यान देना है। ये स्वतंत्रता आंदोलन का काल है और जो हम लाला लाजपत राय का आज अध्ययन कर रहे हैं ये दूसरे काल में आता है, अर्थात उग्र राष्ट्रीयता के काल में। उग्र राष्ट्रीयता के काल के अंतर्गत मुख्य पांच विचारक आते हैं, लाल, बाल, पाल, अरविंद घोष, दयानंद सरस्वती, जिसमें से हम जो है लाला लाजपत राय की चर्चा आज कर रहे हैं। तो ये दूसरे काल के अंतर्गत आता है, जिसको नाम दिया गया है क्या? उग्र राष्ट्रीयता का काल। क्या? उग्र राष्ट्रीयता का काल। इसका प्रमुख जो नेता है वो लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक है। तो इन आदर्शवादी विचारकों को उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है। ठीक है, अब इधर आइए, हमने तीसरा जो डायग्राम बनाया, सूत्र दिया है, फॉर्मूला दिया है, वो ये दिया है बेटा, जो ये आदर्शवादी विचारक हैं जिसमें हम पांच ले रहे हैं, लाल, बाल, पाल, अरविंद घोष और दयानंद सरस्वती। तो इस सूत्र से, सूत्र मैंने लिखा है यहाँ सूत्र, इस फॉर्मूले से समझ सकते हैं। मतलब वास्तविक रूप में देखा जाए तो जो लाला लाजपत राय हैं वो स्वदेशी की ही बात करते हैं, मतलब अपने देश में बनी वस्तुओं का इस्तेमाल करें, स्वराज्य की बात करते हैं और स्वराज्य में भी पूर्ण स्वराज्य की बात करते हैं। ये गोपाल कृष्ण गोखले की तरह ये नहीं कहते हैं कि ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए, ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए हमें आज़ादी मिली, ये नहीं कहते, ये तो पूर्ण स्वराज्य की बात करते हैं। तीसरा बहिष्कार, अब ये तो निश्चित है कि जब अपने देश में बनी हुई वस्तुओं का इस्तेमाल करेंगे तो स्वदेशी का जो परिणाम है वो बहिष्कार तो है ही है कि भाई विदेश में बनी वस्तुओं का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। तो ये पांच के पांच आदर्शवादी विचारक इन तीन बातों को स्वीकार करते हैं, स्वदेशी को, स्वराज्य को और स्वराज में पूर्ण स्वराज्य को। यहाँ जरा ध्यान देंगे, जो ये उदा, उदार राष्ट्रवादी हैं ये पूर्ण स्वराज्य की बात नहीं करते हैं। इनका कहना है कि ब्रिटिश शासन के अधीन ही हमें आज़ादी मिले। लेकिन जो उग्र राष्ट्रवादी हैं, जिनको कि आदर्शवादी विचारक भी कहा जाता है, ये पूर्ण स्वराज्य की बात करते हैं। तो आपको ध्यान देना है। तो स्वदेशी, स्वराज और बहिष्कार की बात जो है लाला लाजपत राय ने भी की है। अब ये तो आपको पता है कि मूल लक्ष्य क्या है, आज़ादी, भारत की आज़ादी। लाला लाजपत राय के राजनीतिक विचारों का मूल लक्ष्य क्या है? स्वतंत्रता, राष्ट्रीय स्वतंत्रता, राष्ट्रीय स्वतंत्रता, ये मूल लक्ष्य है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। आप इधर आइएगा, डायग्राम नंबर चार, ये मूल जो आज हम लाला लाजपत राय की चर्चा कर रहे हैं उसके ऊपर विशेषकर लागू होगा। यहाँ मैंने त्रिभुज के रूप में इसको समझा है, वन टू थ्री। इसका मतलब जो लाला लाजपत राय हैं इन्होंने राष्ट्रवाद, देशभक्ति और स्वदेशी के ऊपर विशेष बल दिया है। तो नोट करेंगे आप, यहाँ ये डायग्राम बनाएंगे, राष्ट्रवाद, देशभक्ति और स्वदेशी। तो मेरा जो कहने का मतलब है वो ये है कि वास्तविक रूप में देखा जाए तो जो ये राष्ट्रवाद की बात कर रहे हैं, ये राष्ट्रवाद तभी फलीभूत होगा जबकि स्वराज्य की प्राप्ति हो। राष्ट्रवाद तभी फलीभूत होगा जबकि स्वराज्य की प्राप्ति हो। और जो देशभक्ति है, ये देशभक्ति वास्तविक रूप में राष्ट्र के प्रति निष्ठा है, राष्ट्र के प्रति निष्ठा है, ना कि राज्य के प्रति, राष्ट्र के प्रति। इसलिए राज्य और राष्ट्र की जब तुलना की जाती है तो राज्य और राष्ट्र में राष्ट्र प्रथम स्थान पर होता है। तो यहाँ पर जो देशभक्ति की बात की जा रही है वो वास्तविक रूप में राष्ट्र के प्रति समर्पण की भावना है। इसी के साथ में स्वदेशी की बात करते हैं, अर्थात अपने देश में बनी वस्तुओं का इस्तेमाल करें। अगर ऐसा किया जाएगा तो इसका परिणाम होगा बहिष्कार, अर्थात विदेश में मतलब ब्रिटेन के अंतर्गत बनी वस्तुओं का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो इससे ब्रिटिश अर्थव्यवस्था धीरे धीरे कमज़ोर हो जाएगी, भारत की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी। ऐसी स्थिति में ब्रिटिश सरकार परेशान हो जाएगी, जो अंग्रेज लोग हैं परेशान हो जाएंगे और वो परेशान होकर के, विवश होकर के हमें आज़ादी दे देंगे। इनका कहने का मतलब ये है। अब मूल लक्ष्य क्या आ रहा है यहाँ पर? आज़ादी की बात ही तो आ रही है, पूर्ण स्वराज्य की बात ही तो आ रही है। तो ये मूल लक्ष्य हो गया इनका, किसका? लाला लाजपत राय का। ठीक है बेटा, अब हम <clears throat> लाला लाजपत राय के मूल जो विचार उसकी चर्चा करते हैं। सबसे पहले आप नोट करेंगे जो लाला लाजपत राय हैं, इनका जीवन काल है अठारह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ अट्ठाईस, मतलब अठारह सौ पैंसठ में जन्म होता है और उन्नीस सौ अट्ठाईस में उनकी मृत्यु हो जाती है। इसमें ज़्यादा मुझे बताने की आवश्यकता नहीं क्योंकि जीवनी तो आप स्वयं भी पढ़ सकते हैं। अब जो लाला लाजपत राय हैं वो विशेषकर एक राजनीतिक विचारक, समाज सुधारक, नोट करना है बेटा ये समाज सुधारक, और इसी के बाद में ये स्वतंत्रता सेनानी, जरा नोट करेंगे। जो लाला लाजपत राय हैं वो मुख्यतः एक राजनीतिक विचारक हैं, समाज सुधारक भी हैं और स्वतंत्रता सेनानी भी हैं। कौन? लाला लाजपत राय। और जो लाला लाजपत राय हैं इनका जो आर्य समाज नामक संस्था है जिसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? दयानंद सरस्वती ने की थी। तो आर्य समाज से इनका संबंध रहा है, किसका? लाला लाजपत राय का। अब जरा ध्यान दीजिएगा, आर्य समाज की स्थापना किसने की है? दयानंद सरस्वती ने। तो लाला लाजपत राय का आर्य समाज से संबंध रहा है। ठीक है, नेक्स्ट बात, स्वराज्य के मंत्र को राजनीतिक आंदोलन से जोड़ने का श्रेय इनको है। अब इसको नोट करना है और समझना भी है। देखो बेटा, स्वराज्य का जो मंत्र दिया है, स्वराज्य के जो उद्घोषक हैं वो कौन है बेटा? दयानंद सरस्वती। मतलब स्वराज्य की बात सबसे पहले करने वाले कौन है? दयानंद सरस्वती हैं। अर्थात स्वराज्य का जो मंत्र देने वाले हैं वो कौन है बेटा? दयानंद सरस्वती। तो दयानंद सरस्वती ने स्वराज्य का मंत्र दिया, तो नोट करेंगे स्वराज्य के मंत्र को, मतलब जो ये स्वराज्य का मंत्र है दयानंद सरस्वती ने दिया है, मैं फिर बोल रहा हूँ, तो स्वराज्य के मंत्र को राजनीतिक आंदोलन से जोड़ने का श्रेय लाला लाजपत राय को है। मतलब स्वराज्य का मंत्र देने वाले तो दयानंद सरस्वती हैं, मगर इसको राजनीतिक आंदोलन से जोड़ने का जो श्रेय दिया जाता है, श्रेय दिया जाता है किसको दिया जाता है? लाला लाजपत राय को दिया जाता है। इसलिए मैंने लिख दिया यहाँ पर स्वराज्य के मंत्र को राजनीतिक आंदोलन से जोड़ने का श्रेय इनको, मतलब लाला लाजपत राय को। नेक्स्ट बात, प्राचीन भारत के गौरव की चेतना जगाने के साथ साथ देश को आधुनिकता की ओर प्रेरित किया। अब जरा समझें आप, लाला लाजपत राय एक ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने प्राचीन भारत के गौरव की चेतना को तो जगाया कि भी प्राचीन भारत का जो गौरव है वो अनुकरणीय है, प्राचीन भारत वास्तविक रूप में देखा जाए तो गौरवशाली था, तो ये बात इन्होंने कही है। जगाने के साथ साथ इन्होंने क्या किया, देश को आधुनिकता की ओर प्रेरित किया। अर्थात इन्होंने वास्तविक रूप प्राचीन भारत के गौरव का गुणगान किया, पर इसी के साथ में देश को आधुनिकता की ओर भी प्रेरित किया। इनका कहने का मतलब ये है कि आधुनिकता के तत्वों का त्याग नहीं करना है, बल्कि आधुनिकता के तत्वों को ग्रहण करना है। जरा समझिएगा आप। इसलिए इन्होंने अपने प्राचीन भारत की संस्कृति को तो स्वीकार किया है, लेकिन आधुनिकता के तत्वों को भी स्वीकार करने की बात की है। इसलिए प्राचीनता और आधुनिकता में समन्वय करने वाले हैं ये, तालमेल स्थापित करने वाले हैं ये। कौन? लाला लाजपत राय। नेक्स्ट, अब जो मूल बात आती है लाला लाजपत राय की, वो ये आती है कि इनकी जो किताबें हों कौन कौन सी हैं, कृतियाँ मतलब इनकी पुस्तकें, इनकी रचनाएं। तो ये कभी कभी एग्जाम पूछ लिया जाता है तो विद्यार्थी शिकायत करते रहते हैं कि सर आप जो है किताबें भी साथ साथ बता दिया करो, तो हम प्रयास कर रहे हैं कि किताबें भी साथ साथ बताएंगे। <clears throat> सबसे पहले इन्होंने जो लिखा है वो तरुण भारत, युवा भारत, तरुण भारत 1917 में लिखा है। दूसरा भारत का राजनीतिक भविष्य, भारत का राजनीतिक भविष्य 1919 में लिखा है, और भारत में राष्ट्रीय शिक्षा 1920 में लिखा है। ठीक है, ये तीन इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। ठीक है बेटा, नेक्स्ट, अब जो लाला लाजपत राय हैं, इनके राजनीतिक विचारों को हम दो बिंदुओं के आधार पर समझेंगे। पहला है राष्ट्रवाद की संकल्पना और दूसरा है देशभक्ति और स्वदेशी। चूँकि हम लाला लाजपत राय किस रूप में समझा रहे हैं कि आपसे किसी भी रूप में यूपीएससी या यूजीसी नेट में प्रश्न पूछा जाता है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, और अगर आपसे स्नातक या स्नातकोत्तर स्तर की परीक्षा में पूछा जाए तो इतना पर्याप्त है। पहला है राष्ट्रवाद की संकल्पना। बेटा लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि प्रत्येक राष्ट्र को, प्रत्येक राष्ट्र को अपने आदर्शों की स्थापना करने का अधिकार है। अपने आदर्श, स्वयं के आदर्श, स्वयं के आदर्शों, स्वयं के आदर्श, किसी अन्य के आदर्श ना, स्वयं के आदर्श स्थापित करने का अधिकार है। अब भारत की तरफ संकेत कर रहे हैं कि प्राचीन भारत बड़ा गौरवशाली रहा है, तो इसको किसी के आदर्शों को स्वीकार करने की जरूरत कहाँ है? ये तो स्वयं ही पूरी दुनिया के लिए आदर्श है, आइडियल है पूरी दुनिया के लिए, ये तो आदर्श है, पूरी दुनिया इससे सीखे, हम दुनिया से क्यों सीखे? ये लाला लाजपत राय कह रहे हैं। नेक्स्ट, स्वराज राष्ट्र की आत्मा। लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि जो स्वराज्य है वो राष्ट्र की आत्मा है। मतलब कहने का ये है कि जब तक स्वराज्य अर्थात पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होगी तब तक जो है राष्ट्र विकसित नहीं हो पाएगा, राष्ट्र का विकास नहीं हो पाएगा, राष्ट्र आगे नहीं बढ़ पाएगा। इसलिए इन्होंने राष्ट्र की जो आत्मा माना है वो स्वराज्य को माना है, पूर्ण स्वराज्य को माना है, स्वतंत्रता को माना है। नेक्स्ट, लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि स्वराज्य छिन जाने पर कोई भी राष्ट्र, मतलब यहाँ लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि भाई अगर वास्तव में देखा जाए तो स्वराज्य छिन जाता है, स्वतंत्रता छिन जाती है, आज़ादी छिन जाती है, तो उस राष्ट्र की क्या स्थिति होती है? लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि मूक पशुओं का झुंड रह जाता है, उन्हें जिधर हाँक दो, जिधर उनको हाँक दो, लाठी से हाँक दो, उधर चल देते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, स्वराज्य छिन जाने पर कोई भी राष्ट्र, कोई भी राष्ट्र, अब यहाँ भारत की तरफ संकेत है खुल्लम खुल्ला, मूक पशुओं का झुंड रह जाता है, उन्हें जिधर हाँक दो उधर चल देते हैं, लाठी से उनको जिधर हाँक देंगे उधर चल देते हैं, पशु बन जाते हैं। और ये बात पूर्णतः सत्य है, दास, दासता के तुल्य होते हैं। अगर आप वास्तविक रूप में देखा जाए तो आपके पास आज़ादी नहीं है, स्वतंत्रता नहीं है, तो आप मूक पशु के बराबर हैं। ये लाला लाजपत राय कह रहे थे, भारतीय जनता को कह रहे हैं ये बात कि अगर आपके पास स्वराज्य नहीं है तो आप मूक पशु हैं, और मूक पशुओं को लाठी से जिधर हाँक दिया जाए उधर ही चल देते हैं, वो उसमें किसी प्रकार का तर्क वितर्क नहीं करते हैं। इसलिए, इसलिए लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि स्वराज्य राष्ट्र की आत्मा है, इसलिए इन्होंने यहाँ पूर्ण स्वराज्य की बात की है। नेक्स्ट, भारत महान, लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि भारत, प्राचीन भारत का गौरव तो वैसे ही महान रहा है, प्राचीन भारत बड़ा गौरवशाली रहा है, तो ऐसी स्थिति में विदेशी शासन का क्या औचित्य है भारत में? मतलब भारत इतना गौरवमयी, विश्व का गुरु रहा हुआ है, तो भारत में भी मतलब विदेशी, विदेशी शासन का क्या औचित्य है? कोई औचित्य ही नहीं है भारत के अंतर्गत विदेशी शासन का। क्यों? क्योंकि भारत तो वास्तविक रूप में एक गौरवशाली रहा है। प्राचीन भारत के इतिहास को उठाकर देखें तो ये पूरे विश्व का मार्गदर्शन करने वाला देश है, और यहाँ विदेशियों का शासन ये कोई औचित्यता नहीं है, कोई तर्क संगतता नहीं है, कोई सार्थकता नहीं है। इसलिए ये कहते हैं कि हमें तो पूर्ण स्वराज्य चाहिए। ठीक, आगे पहले राष्ट्रवादी संकल्पना पहले बिंदु में चल रहा है ये। लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि शासितों की सहमति ही किसी सरकार का एकमात्र तर्कसंगत और वैध आधार है। जरा ध्यान दीजिएगा, लाला लाजपत राय कितनी महत्वपूर्ण बात बता रहे हैं यहाँ कि शासितों की सहमति ही किसी सरकार का एकमात्र तर्कसंगत और वैध आधार है। लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि वास्तव में देखा जाए तो यहाँ पर शासित कौन है? भारतीय जनता है, और भारतीय जनता की सहमति ही नहीं है ब्रिटिश सरकार को, और जब सहमति ही नहीं है तो ब्रिटिश शासन को वैधता ही प्राप्त नहीं है, लेजिटिमेसी, औचित्यता, औचित्यपूर्णता। आप अध्ययन करते हैं ना राजनीतिक सिद्धांत, पॉलिटिकल थ्योरी में शक्ति, सत्ता और वैधता, तो यहाँ उसी वैधता की बात आ रही है। वैधता किसे कहते हैं? वैधता किसे कहते हैं? शासकों को शासितों की सहमति ही वैधता है। राजव्यवस्था को, पॉलिटिकल सिस्टम को जनता की सहमति ही वैधता है। तो यहाँ पर ब्रिटिश शासन को वैधता कहाँ है? जनता उनको सहमति दे कहाँ रही है? तो ब्रिटिश सरकार औचित्यपूर्ण है ही नहीं, उसकी वैधता नहीं, लेजिटिमेसी ही नहीं है, लाला लाजपत राय कह रहे हैं। तो आपने आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में अध्ययन किया होगा शक्ति, सत्ता और वैधता, तो लाला लाजपत राय उसी वैधता की अवधारणा की बात कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने शक्ति, सत्ता और वैधता राजनीतिक सिद्धांत में अपलोड कर दिया है, आप लिस्ट में देख सकते हैं। तो लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि शासितों की सहमति ही किसी सरकार का एकमात्र तर्कसंगत और वैध आधार है, जबकि भारतीय जनता ब्रिटिश सरकार को अपनी सहमति नहीं दे रही है, इसलिए ब्रिटिश सरकार को वैधता प्राप्त नहीं है। नेक्स्ट, संवैधानिक संघर्ष और निरा आतंकवाद उचित नहीं। लाला लाजपत राय का कहना है कि अगर हमें स्वराज्य चाहिए, पूर्ण स्वराज्य चाहिए, तो इसके लिए किस साधन का इस्तेमाल करें? तो लाला लाजपत राय ने कहा कि केवल संवैधानिक तरीके से आज़ादी नहीं मिल सकती है और निरा पूर्ण आतंकवाद से भी जो है आज़ादी प्राप्त नहीं की जा सकती है। तो इन्होंने इसके बीच का रास्ता अपनाया और कहा कि वास्तविक रूप में भारत की जनता पूर्ण रूप में समर्थ है और तैयार है ब्रिटिश लोगों को यहाँ से निकालने के लिए। यहाँ लोकमान्य बाला गंगाधर तिलक वाली बात याद आती है। तिलक भी आगे चलकर यही कहते हैं कि हमने कोई प्रतिज्ञा नहीं कर रखी है कि हम जो है केवल संवैधानिक साधनों का इस्तेमाल करेंगे, आवश्यकता हुई तो हम गैर संवैधानिक साधनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। किसने कही है? तिलक ने। तो यहाँ पर लाला लाजपत राय भी यही बात कह रहे हैं।
नेक्स्ट, राष्ट्रवाद शहीदों के रक्त से पुष्ट होता है। लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि जो राष्ट्रवाद होता है, जो राष्ट्रवाद होता है वो शहीदों के रक्त से पुष्ट होता है, अत्याचार और दमन उसे और भी उत्तेजित कर देते हैं। मतलब मूल बात यहाँ ये है कि जो राष्ट्रवाद है वो शहीदों के खून से, रक्त से पुष्ट होता है, पुष्पित होता है, पल्लवित होता है, और अगर अत्याचार और दमन हो तो उसे और भी उत्तेजित कर देते हैं। तो भारत के अंतर्गत भारतीय जनता का अत्याचार किया जा रहा है, इनका दमन किया जा रहा है, इसलिए वास्तविक रूप में देखा जाए तो ये राष्ट्रवाद को और ज़्यादा उत्तेजित करने वाली बात है। क्यों? क्योंकि यहाँ अत्याचार हो रहा है और इसी के साथ में जनता का दमन किया जा रहा है। यहाँ पर ज़्यादा व्याख्या करने की आवश्यकता नहीं, आप स्वयं समझ गए होंगे, आप स्वयं को मालूम है कि वास्तविक रूप में ब्रिटिश सरकार के द्वारा हमारे साथ क्या किया, अन्याय, अत्याचार और हमारा किस किस तरीके से दमन किया गया है। इसमें मुझे ज़्यादा बोलने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट, दादा भाई नौरोजी की तरह भारत के आर्थिक शोषण का भी सजीव चित्र प्रस्तुत किया है लाला लाजपत राय ने। क्या मतलब? जैसे दादा भाई नौरोजी ने कहा है कि भाई इन्होंने निर्गम का जो सिद्धांत दिया है कि भारत का जो धन है वो विदेशों में जा रहा है, तो प्रयास किया जाए कि भारत का धन भारत में रहे। भारत का धन भारत में कब रहेगा? जबकि स्वदेशी की भावना आएगी और बहिष्कार किया जाएगा विदेशी वस्तुओं का। तो यहाँ पर जो लाला लाजपत राय और नौरोजी की तरह ही भारत के आर्थिक शोषण का सजीव चित्र प्रस्तुत करते हैं कि भारत के अंतर्गत वास्तविक रूप में जो अर्थव्यवस्था कमजोरी है और इसकी कमजोरी का मुख्य कारण यही है कि हम विदेशी वस्तुओं का इस्तेमाल करते हैं। तो इसके लिए यही होगा कि हम स्वदेशी को अपनाएं, अपने देश में बनी वस्तुओं का इस्तेमाल करें, ठीक है, और इसी के साथ में विदेशी में बनी वस्तुओं का बहिष्कार कर दें, उनका इस्तेमाल नहीं करना है। आप देखेंगे तो जितने भी उग्र राष्ट्रवादी हैं इन्होंने बहिष्कार के अंतर्गत केवल जो है खाने पीने की वस्तुओं का ही बहिष्कार नहीं किया, बल्कि शैक्षणिक संस्थाओं का, दवाओं का भी जो है बहिष्कार किया है। तिलक ने तो यहाँ तक कह दिया था कि हम मरने को मर जाएंगे लेकिन विदेशी दवाइयों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि इनका मूल लक्ष्य था ब्रिटिश सरकार को पंगु करना। नेक्स्ट, लाला लाजपत राय ने तर्क दिया, नोट करेंगे तर्क मतलब लाला लाजपत राय ने तर्क दिया कि स्वशासन ही भारत के उद्धार का उपाय है। अर्थात लाला लाजपत राय ने कहा कि भारत का उद्धार तभी हो सकता है जबकि यहाँ पर स्वशासन की स्थापना हो जाए, स्वराज्य की प्राप्ति हो जाए, पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति हो जाए। जब तक भारत को पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होगी तब तक भारत का उद्धार नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। नेक्स्ट, लाला लाजपत राय ने कहा कि संसदीय शासन स्थापित करना चाहिए। अर्थात इन्होंने पार्लियामेंट्री सिस्टम की बात की। ये तर्क इसलिए दिया इन्होंने कि वे ब्रिटेन के अंतर्गत संसदीय शासन ही का जो मॉडल है वो अपनाया गया है। मैंने संसदीय शासन और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली के ऊपर कितने लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, आप तुलनात्मक राजनीति के अंतर्गत प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम के ऊपर मैंने दुनिया भर के लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। तो संसदीय शासन को अपनाने की बात की और आप देखेंगे कि जब भारत आज़ाद हुआ और उसके बाद में हमारा संविधान बना तो संसदीय शासन प्रणाली के प्रतिमान को ही भारत ने अपनाया। भारत के संविधान निर्माताओं ने संसदीय शासन के प्रतिमान को ही अपनाया, ना कि अध्यक्षात्मक शासन के प्रतिमान को। यहाँ प्रश्न बनता है, संसदात्मक शासन प्रणाली के जन्मदाता कौन है? ब्रिटेन। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली के सबसे महत्वपूर्ण जो देश हैं वो कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका। और ब्रिटेन में संसदात्मक शासन प्रणाली का मॉडल था, इसलिए भारत में भी इसी को अपनाया गया है। मतलब इस कारण से अपनाया गया है कि भारतीय जनता, भारत के जो नेता हैं वो इस मॉडल से, इस प्रतिमान से परिचित हो गए, इसलिए नया प्रयोग करना उचित नहीं होगा। दूसरा बिंदु, देशभक्ति और स्वदेशी। लाला लाजपत राय ने देशभक्ति और स्वदेशी, मैंने आपको पहले बता ही दिया है स्वदेशी की बात की। देशभक्ति की बात आती है तो वास्तविक रूप में देखा जाए तो लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि राष्ट्र का स्थान राज्य से ऊंचा है, अर्थात इन्होंने कहा कि जो देशभक्ति है वो राष्ट्र के प्रति भक्ति है। क्या राष्ट्र के प्रति भक्ति है? और जो राष्ट्र है वास्तविक रूप में राष्ट्र की आत्मा स्वराज्य है, इसलिए उन्होंने स्वराज्य की बात की, पूर्ण स्वराज्य की बात की। जब तक स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होगी तब तक जो है राष्ट्र का विकास हो ही नहीं सकता। तो राष्ट्र का स्थान राज्य से भी ऊंचा बताया इन्होंने। किसने? लाला लाजपत राय। नेक्स्ट, देशभक्ति की एक शर्त बताई इन्होंने और वो शर्त बताई स्वदेशी। अर्थात इन्होंने कहा कि अगर देशभक्ति की भावना आप में है तो ये भावना इसी रूप में मतलब पुष्पित पल्लवित होनी चाहिए। किस रूप में? स्वदेशी के रूप में, कि अपने देश में बनी वस्तु का इस्तेमाल करें। नेक्स्ट, भारत के लोगों को पश्चिम से जीवन की कला सीखनी है, जीवन के आदर्श नहीं। जरा ध्यान दें, लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि भारत की जनता को, भारत के लोगों को पश्चिम से जीवन की कला सीखनी है, आधुनिकता के तत्वों को तो लेना है। लाला लाजपत राय कह रहे हैं कि भाई प्राचीन भारत का जो गौरव है, जो संस्कृति, उसको तो आप बचा के रखो, लेकिन इसके साथ में आधुनिकता के तत्वों को भी लेना जरूरी है। इसलिए ये कह रहे हैं कि पश्चिम से जीवन की कला सीखनी है, जीवन के आदर्श नहीं, क्योंकि प्रत्येक राष्ट्र के अपने आदर्श होते हैं। लाला लाजपत राय ने पहले ये बात बता दी, मैंने आपको समझा दिया, प्रत्येक राष्ट्र के अपने आदर्श होते हैं, इसलिए प्रत्येक राष्ट्र के अपने आदर्श होते हैं, लिख भी दिया मैंने यहाँ पर, प्रत्येक राष्ट्र के अपने आदर्श होते हैं और उन आदर्शों को स्थापित करने का जो अधिकार होता है प्रत्येक राष्ट्र को होता है। इसलिए जीवन के आदर्श किसी से नहीं लेने हैं, बल्कि जीवन की कला सीखनी है। ठीक है, लाला लाजपत राय ने ये बात कही है। इसके बाद में नेक्स्ट जो बात है, पश्चिम के आदर्श में, अब जरा ध्यान दें, पश्चिम के आदर्श में पूंजीवाद और समाजवाद को अग्राह्य बताया। मतलब लाला लाजपत राय ने कहा, क्या कहा कि जो पश्चिम के आदर्श हैं उन आदर्श में पूंजीवाद और समाजवाद आता है, तो इन्होंने पूंजीवाद और समाजवाद को भी जो है अग्राह्य बताया कि ये ग्रहण करने योग्य नहीं है, पर समाजवाद के कुछ तत्व इन्होंने वांछनीय बताए या उचित बताए। इनका कहना ये है कि वास्तविक रूप में देखा जाए तो आर्थिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में समाजवाद की स्थापना की जानी चाहिए जिससे कि विषमता दूर हो। लेकिन इसी के साथ में इन्होंने जो ये पूंजीवाद की बात आती है तो पूंजीवाद के बारे में जैसा कार्ल मार्क्स कहते हैं कि भाई समाजवाद की स्थापना से पहले पूंजीवाद जरूर आएगा। लाला लाजपत राय ने कहा कि कोई ज़रूरी नहीं है कि समाजवाद की स्थापना से पहले पूंजीवाद आएगा ही आएगा, इसलिए इन्होंने पूर्ण रूप में मतलब जो है पूंजीवाद और समाजवाद को अग्राह्य बताया, बल्कि इसके साथ में इन्होंने समाजवाद के अंतर्गत जो अच्छी बातें हैं इनको स्वीकार किया है, बुरी बातें उनका त्याग किया है। अब निष्कर्ष निकाल लेते हैं। निष्कर्ष ये है कि राष्ट्रीय जीवन में धर्म और अतीत के गौरव के पुनरुत्थान को महत्व, मतलब लाला लाजपत राय ने राष्ट्रीय जीवन में धर्म और अतीत के गौरव, मतलब प्राचीन भारत का जो अतीत है, अतीत के गौरव के पुनरुत्थान को महत्व दिया है। लाला लाजपत राय ने एक तो धर्म के पुनरुत्थान की बात की है और एक तो प्राचीन भारत का गौरव है उसके पुनरुत्थान को महत्व दिया है कि इन दोनों का पुनरुत्थान होना चाहिए। एक बात। दूसरा, अतीत और वर्तमान के बीच सेतु निर्माण किया, मतलब लाला लाजपत राय ने अतीत और वर्तमान के बीच सेतु निर्माण का कार्य किया, पुल बनाने का काम किया। कैसे? लाला लाजपत राय ने अतीत मतलब प्राचीन भारत की संस्कृति को स्वीकार करने की बात की है, प्राचीन भारत का जो गौरव है उसको स्वीकार करने की बात की है, और इसी के साथ में वर्तमान के बीच सेतु, मतलब इन्होंने ये कहा कि प्राचीन भारत के गौरव को तो, तो आप स्वीकार करो, प्राचीन भारत की संस्कृति को तो स्वीकार करो, लेकिन इसके साथ में आधुनिकता के तत्वों को भी स्वीकार करना है। जैसा कि इन्होंने कहा भी है कि पश्चिम से जो है जीवन की कला सीखनी है, तो ये जो जीवन की कला है ये पश्चिम से सीखनी है, तभी आधुनिक बनेंगे हम, अन्यथा हम आधुनिक नहीं बनेंगे, हम पूरे के पूरे परंपरागत बने रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, पश्चिम की उद्यमशीलता, अब नोट करना है यहाँ पर, पश्चिम की उद्यमशीलता और बौद्धिकता, पूरा नोट करेंगे आप। पश्चिम की उद्यमशीलता और बौद्धिकता का आत्मसात किया इन्होंने, मतलब लाला लाजपत राय ने पश्चिम की उद्यमशीलता और बौद्धिकता का आत्मसात किया, इन्होंने स्वीकार किया है। मैंने पहले बता दिया कि पश्चिम से जीवन की कला सीखनी है। लाला लाजपत राय कह रहे हैं पश्चिम से जीवन की कला सीखो, आदर्श नहीं, जीवन के आदर्श नहीं, जीवन के आदर्श तो प्राचीन भारत से सीखो, प्राचीन भारत से सीखो। पश्चिम की उद्यमशीलता और बौद्धिकता का आत्मसात किया और भारत में जमींदारी प्रथा और एकाधिकारी पूंजीवाद का अंत जरूरी है। लाला लाजपत राय ने कहा कि वास्तव में देखा जाए तो पश्चिम की उद्यमशीलता और बौद्धिकता को तो स्वीकार करें, पर इसके साथ में जो भारत में जमींदारी प्रथा और एकाधिकारी पूंजीवाद है जो कि ब्रिटिश शासन की देन है, ब्रिटेन की देन है, इसका अंत ज़रूरी है, इसका अंत होना चाहिए। ये लाला लाजपत राय का कहना है। तो इसके साथ में हम जो है लाला लाजपत राय के राजनीतिक विचारों को विराम देते हैं और मुझे पूरा विश्वास है आप लाला लाजपत राय के जो राजनीतिक विचार हैं उनको आप इन दो भागों के माध्यम से, दो बिंदुओं के माध्यम से अच्छे से समझ सकते हैं। मैंने पूरा प्रयास किया है कि लाला लाजपत राय की जो मूल मूल बातें हैं वो सब बातें मैंने यहाँ नोट कर दी हैं और एक एक करके अच्छे से समझा दिया है। आपको किसी भी रूप में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। मुझे पूरा विश्वास है आप लाला लाजपत राय के राजनीतिक विचारों को बेहतर तरीके से समझ रहे होंगे। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.